Hello guys, welcome back to my new videos. हम बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में कि कल किस तरीके से प्लानिंग करनी चाहिए। मार्केट आज होता है गैप अप ओपन, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, एंड उसके बाद मार्केट ने आपको कहीं कुछ खास अपॉर्चुनिटी नहीं दी एंट्री करने की, जिधर से आप अच्छा पैसा बना पाते और फिर एकदम से फॉल कर जाता है। तो आज के दिन हमने जो अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था NIFTY 50 के अंदर, वो मॉर्निंग में ही दिया था। यहाँ पे देख सकते हो आप नौ बज के पच्चीस मिनट पे एंट्री थी, बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का कॉल एक सौ चौंतीस के ऊपर आप जाके चेकआउट कर लेना। वन सिक्सटी तक तो मैंने जाते हुए देखा था, उसके बाद नहीं। आप लोग को मैंने बोला था forty eight thousand six hundred के ऊपर स्कैल्प करने के लिए, और BankNifty में एक स्कैल्प बना था यहाँ पर 420 का प्रीमियम गया था 470, वो मैं अभी दिखाऊंगा। और उसके अकॉर्डिंग जो हुआ है प्रॉफिट लॉस वो ये है, आप देख सकते हो। सो द पॉइंट इज़, जो ट्रेड बना था वो मॉर्निंग में बना था एक अच्छा ट्रेड, और उसके बाद मूवमेंट अच्छा आया नहीं। तो आपको क्या करना है, जाना है और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा उसका लिंक, ठीक है। BankNifty का जो हमने स्कैल्प दिया था वो दिया था अपने मेंबर्स को, जब ये फॉल एक पाँच मिनट की कैंडल फॉल की थी, इस कैंडल में ही मैंने वन मिनट के चार्ट फ्रेम पे दिया था, पचास पॉइंट का स्कैल्प बना। प्रॉफिट लॉस वहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए मैंने अपने मेंबर्स को यहाँ कहीं पे ट्रेड दिया था, उसके बाद मार्केट एक अच्छे खासे डायरेक्शन में ऊपर गया, लेकिन लोगों ने ट्रेड नहीं बनाया। I don't know because हो सकता है सुबह सुबह एक्टिव नहीं थे, और उसके बाद मार्केट ने कहीं अपॉर्चुनिटी नहीं दी एंट्री करने की। तो पहली चीज़ तो मैं ये बता दूं कि यहाँ एंट्री करने के बाद मार्केट ना स्लो स्लो मूव किया था ना कि आप कहीं भी एक अच्छी परफेक्ट एंट्री नहीं बना सकते थे। अब कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ यहाँ पे। सो इम्पोर्टेंट लेवल है बाईस हज़ार सात सौ, बाईस हज़ार छः सौ चालीस, ये आपका नो ट्रेडिंग जोन रहने वाला है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, या तो बाईस हज़ार सात सौ के ऊपर प्लान करना है या बाईस हज़ार छः सौ चालीस के नीचे प्लान करना है। ये साठ पॉइंट को छोड़ दो, इसको अवॉइड करो। डाउन साइड के टारगेट की बात करें तो बाईस हज़ार छः सौ चालीस से पहला टारगेट आपका रहना चाहिए बाईस हज़ार छः सौ का, दूसरा टारगेट आपका रहना चाहिए बाईस हज़ार पाँच सौ अस्सी और तीसरा टारगेट आपका कहीं रहेगा बाईस हज़ार पाँच सौ पचास के आसपास तक। अपसाइड की बात करें तो सात सौ के ऊपर सात सौ बीस, सात सौ पचास और बाईस हज़ार आठ सौ तक भी इजीली मार्केट निकल सकता है। तो बस इतना ही है, क्योंकि आज कुछ ज़्यादा हुआ ही नहीं, तो ज़्यादा कुछ बताने का भी कुछ खास लॉजिक नहीं है यहाँ पर। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब, टेलीग्राम को ज्वाइन, डिस्क्रिप्शन में लिंक, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ लो। Thank you so much.